Hello and welcome to perfection IAS. Perfection IAS के इस editorial analysis वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम The Hindu में 24 अगस्त 2021 में छपे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल्स की एनालिसिस कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में बेसिकली हम चार चीज़ों पर फोकस करेंगे। पहले कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़, फिर उनके एडिटोरियल्स के एनालिसिस और एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर बेस्ड होगा और उसी पर एक एडिटोरियल पर बेस्ड एक मेंस क्वेश्चन प्रैक्टिस। प्रीलिम्स का आंसर आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखकर बताएं और मेंस के आंसर राइटिंग के लिए आप हमारे आंसर को लिखकर टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर सकते हैं। बेसिकली आज हम तीन चार आर्टिकल देखेंगे, जिसमें पहला ये जो आर्टिकल है जो प्रैग्मेटिज्म, जो कि अफ़गानिस्तान पॉलिसी पर डिपेंडेंट है। कल ही पिछले 15 अगस्त से लेकर आप देखेंगे तो एक वीक तक अफ़गानिस्तान पर बहुत सारे आर्टिकल आए हैं। ये आर्टिकल डिपेंड कर रहा है कि वे फॉरवर्ड की बात कर रहा है कि अब भारत को आगे क्या करना है, तो इस पर एक आर्टिकल देखेंगे। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है डिज़ास्टर मैनेजमेंट टुकटे और यास, एंड तौकते और यास जो तूफान है, साइक्लोनिक ट्रांसफॉर्मेशन है, डिस्ट्रक्शन है, डिज़ास्टर मैनेजमेंट है, तो ज्योग्राफी ऑप्शनल में भी ये काफ़ी काम आने वाला है और डिज़ास्टर मैनेजमेंट में भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और रिसर्च आर्टिकल दिया हुआ है। Second article important is Ujjwala Yojana. हाल ही में, हाल ही में प्रधानमंत्री जी ने उज्ज्वला 2 यानी कि इसका दूसरा वर्जन, अपडेटेड वर्जन लॉन्च किया है। तो ये बता रही हैं जो ऑथर की उज्ज्वला 1 में क्या लिमिटेशंस थी और लिमिटेशंस को देखे बिना उज्ज्वला 2 लॉन्च किया है। तो यह one fit for all approach, यानी कि दिल्ली से बैठकर एक स्कीम डिसाइड कर कर हर ज़िले में, हर गांव में, हर क्षेत्र में वो स्कीम कितनी ज़्यादा सक्सेसफुल है उस पर एक नज़र डालेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के सीरीज़ में पहला इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि कर्नाटका देश का पहला राज्य बन गया है जिसने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 यानी कि एन ई पी 2020 को सबसे पहले लागू किया है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें एक एन ई पी कर्नाटका वेबसाइट बनाने वाले हैं, एक स्पेशल हेल्पलाइन नंबर है, एडमिशन मॉड्यूल्स में unified and university college management यानी यू यू सी एम एस एक सिस्टम ऑर्गेनाइज करने वाले हैं और हायर एजुकेशन के लिए इंटरनेशनलाइजेशन यानी कि बाहर से इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से टाई अप्स, बॉन्ड्स, प्रोग्राम्स, इस तरह की चीज़ें शुरू कर रहे हैं, जो कि काफ़ी रेवोल्यूशनरी माना जाएगा कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के इम्प्लीमेंटेशन में। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताना है कि जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनी है उस पॉलिसी को किस कमेटी के रिकमेंडेशन पर बनाया गया था, उनके चेयरमैन कौन थे। सेकेंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि रशिया से जो हम स्टील्थ फ्रिगेट, स्टील्थ यानी कि इस तरह का जो वेपन, इस तरह के डिवाइसेस जिसको रेडार में ट्रैक करना बहुत ही मुश्किल है, जो कि मोस्टली सर्वेलेंस में काम आता है। आप सर्वेलेंस हो, स्पाइंग हो, किस तरह से जो दूसरे सिस्टम्स के एनिमी टेरिटरी के रेडार में या डिटेक्शन सिस्टम में वो डिटेक्ट ना होकर भी आप स्पाइंग कर सकते हैं, उससे रेडार कर सकते हैं, इजी पैसेज दे सकते हैं, उसको स्टील्थ टेक्नोलॉजी कही जाती है, यानी कि छर्म आवरण जिसे हिंदी में कहते हैं। तो रशिया से जो क्रिवैग हमारे स्टील्थ फ्रिगेट्स आने वाले थे, क्रिवैग, कोविड नाइन्टीन की वजह से अब उसमें देरी हो जाएगी और वो 2023 तक आएंगे। प्लान ये बना था कि चार क्रिवैग आएंगे, जिसमें से दो रशिया खुद बनाकर देगा और बाकी के दो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करके हम गोवा शिपयार्ड लिमिटेड यानी कि जीएसएल में बनाएंगे। इसकी विशेषता ये है कि इसकी स्पीड जो है वो thirty nautical miles per hour है। उसमें ब्रह्मोस मिसाइल को एकोमोडेट किया जा सकता है। जो ब्रह्मोस जो मिसाइल है, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि ब्रह्मोस मिसाइल किसी दो रिवर्स के नाम पर रखा गया है, कौन सी वो दो रिवर है, उसमें से इंडिया की कौन सी रिवर है और रशिया की कौन सी दो रिवर है। इसकी स्टील टेक्नोलॉजी होने की वजह से इसको डिटेक्ट नहीं किया सकता और ये बहुत ही छोटे और लाइट वेटेड होने की वजह से ये बहुत ही ईजिली वॉरशिप्स का काम कर सकते हैं। जो बड़े बड़े वॉर कैरियर्स के साथ जो फ्लीट कैरी करती है उसमें जो फ्रिगेट्स होते हैं उनका बेसिक रोल होता है कि ये भी एक तरह की वॉरशिप होती हैं, लेकिन ये ज़्यादा एजाइल होती हैं और ज़्यादा मिसाइल कैपेबिलिटी होती है। दूसरा, क्योंकि इसके पास स्टील्थ टेक्नोलॉजी है तो इसको डिटेक्ट नहीं किया सकता, तो, तो अर्ली एंड फास्ट वॉरफेयर के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होती है। भारत जो है वो हाल ही में अगर आप देखेंगे कि इसके टोटल छः वर्जन, तो जो क्रिवाग थ्री फ्रिगेट्स के टोटल छः ऐसे शिप्स ऑलरेडी यूज़ कर रहा है। दस यूज़ करने के प्लान थे, जिसमें से दो रशिया से आएंगे और दो हम गोवा शिपिंग यार्ड लिमिटेड में बनाएंगे with the help of Russia. ध्यान रखना है कि रशिया हमें टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र कर रहा है, we are developing it with the help of Russia, हमने ज्वाइंटली डेवलप नहीं की है, it has been given by the Russia to India. They are primary use for mostly जो wide range of naval missions होते हैं, finding and eliminating enemy submarines, large surface ships. तो इस तरह का एक हम कहें तो जो इंटरनेशनल वाटर्स में एक तरह का एक कोस्ट गार्ड की भूमिका निभाता है, जो कि वॉर कैपेबल भी है और डिटेक्शन कैपेबल भी है। जिसमें बेसिकली देखेंगे कि मैच लाइट हेड होते हैं, रेडार एंटीना होता है, एक विप एंटीना होता है, एक एयर वार्निंग रेडार होता है, गन रेडार होता है, automatic turret, anchor, antenna mast, stack, life boat, even it can have an helicopters, other weapons and the missile technology as well. Bharat और रशिया के बीच में और भी हथियारों और भी डिफेंस इक्विपमेंट्स, प्लेन्स इक्विपमेंट्स की डीलिंग चल रही है, जिसमें आप देखेंगे कि Akula class nuclear powered attack submarine की बात हुई, जिसका स्टेटस जो है वो 2026 तक हमें मिल जाएंगे, तीन बिलियन इसकी डील साइन हो चुकी है। ठीक है, एक ए के टू ज़ीरो थ्री राइफल की बात हो रही थी, वो भी साइंड हो गया है, ठीक है। दूसरा है कामोव हेलीकॉप्टर्स, एडिशनल अट्ठारह जो सुखोई एयरक्राफ्ट है उसका नेगोशिएशन चल रहा है, बात चल रही है। क्रिवैक वाले की चार को हमने बताई दी है। एक जो है वो मॉथ ब्लेटेड एम आई जी मिग जो एयर फ्रेम्स हैं, अपडेटेड मिग एयर फ्रेम्स हैं, उसकी भी नेगोशिएशन चल रही है। और दूसरा जो कामोव के थर्टी वन, ये के ए टू ट्वेंटी सिक्स और के थर्टी वन हेलीकॉप्टर्स को सरकार से मंजूरी मिल गई है, कॉन्ट्रैक्ट साइन होना बाकी है। तो ये सारी चीज़ें कि जो रशिया हमारा बहुत बड़ा डिफेंस पार्टनर रहा है, हमारे मेजर डिफेंस पार्टनर्स है यूएस, रशिया और लेटली इसराइल, और फ्रांस से भी कभी-कभी हमने कुछ खास किसी के रफेल और कुछ तरह की चीज़ें ली हैं, लेकिन मोस्टली अगर हम देखेंगे तो यूएसए और रशिया। आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर ये बताना है कि हम मेजर डिफेंस प्रोडक्ट एक्सपोर्ट किसको करते हैं। इन सारे देशों से तो हम खरीदते हैं, लेकिन कोई एक ऐसा भी देश है जिसे भारत डिफेंस प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता है और उन देशों की लिस्ट में सबसे पहला कौन है, यानी कि which is our major defence export matter, किस देश को हम सबसे ज़्यादा डिफेंस इक्विपमेंट बेचते हैं। आगे बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ जो कि डिजास्टर मैनेजमेंट पर है। पेपर थ्री, जीएस पेपर थ्री में डिजास्टर मैनेजमेंट एक अलग से टॉपिक है, उससे कहीं ना कहीं रिलेटेड ही टॉपिक है। यहाँ ऑथर ये कह रही हैं कि जो तुकते हो या यास तूफान हो, जो भारत के दोनों ही पूर्वी और पश्चिमी तट गुजरात और उड़ीसा पर टकराया था सत्रह मई और छब्बीस मई को, और ये काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रहे हैं। दोनों के दोनों जो स्टॉर्म्स थे, साइक्लोन्स थे, दोनों के दोनों काफ़ी डैमेजिंग थे, डिवास्टेटिंग थे। बहुत हद तक इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एग्रीकल्चर हो, रूरल सेक्टर हो, हर चीज़ को उन्होंने काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। और भारत सरकार की रिपोर्ट अगर माना जाए तो दो सौ लोगों के आसपास मरे, सैंतीस मिलियन पीपल को जो है इससे कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट हुए, आर्थिक नुकसान हुए, तो लगभग लगभग तीन सौ बिलियन रुपया, यानी कि अगर उसको यूएस डॉलर में करें तो फोर पॉइंट थ्री बिलियन डॉलर्स का भारत को नुकसान हुआ है केवल इन दो तूफानों की वजह से। इसके अलावा zero point two four million hectares की क्रॉप नष्ट हुई और जो 0.5 मिलियन यानी कम से कम पैंतालीस हज़ार के आसपास घर डैमेज हो गए। Moreover 2.5 million people were evacuated to cyclone shelters and relief camp, यानी कि एक, एक केवल दो तूफान 17 मई और 26 मई को भारत के दो तट पर आते हैं और इतना ज़्यादा नुकसान करते हैं। 300 बिलियन रुपये का ढाई लाख लोगों को यहाँ से वहाँ, सॉरी 25 लाख लोगों को एक साइड से दूसरे लाख से they have to be evacuated. और इस तरह से इतना मेजर डेवलपमेंट होता है and that is the devastation size of destruction of these storms. अब ये देखा गया है कि ये बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रहे हैं, यानी कि पहले ये होता था कि साल में या हर एक सीज़न में एक या दो होते थे, बट अब लगभग लगभग तीन चार तीन चार इस तरह की फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। इसका बेसिक रीज़न जोग्राफर्स ये बता रहे हैं कि सी सरफेस टेम्परेचर वो बढ़ रहा है। जोग्राफिकली देखा जाए तो ये ट्रॉपिकल साइक्लोन जो है 26 से 28 डिग्री सेल्सियस के सी सरफेस टेम्परेचर को उसको आइडियल माना जाता है, यानी कि अगर समुद्र के जल का जो तापमान है वो 26 से लेकर 28 डिग्री सेल्सियस तक रहता है तो ये एक आइडियल तापमान है साइक्लोनिक डिप्रेशन का बनने का। शुरुआत तो ये छोटे-छोटे डिप्रेशन से ही होते हैं, बाद में डिप्रेशन की कंडीशंस ऐसी बनती है कि एक circular depression and vertical size में ज़्यादा बढ़ जाते हैं and that leads to formation of the tropical cyclone, जो कि ईस्ट से वेस्ट की तरफ बढ़ते हैं इन द ईस्टर्ली बेल्ट। तो नॉर्दर्न इंडियन ओशन में काफ़ी ज़्यादा इसकी संख्या जो है वो बढ़ रही है, क्योंकि नॉर्दर्न इंडियन ओशन का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है। और ये रिसर्च अगर इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की एक रिसर्च की माने तो पूरे विश्व में जितने भी ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं सेवन परसेंट जो है वो उसका भारत के आसपास ही आ रहा है। तो बहुत ही एक फ्रीक्वेंट रीजन हो चुका है। हर साल पाँच से छः ट्रॉपिकल साइक्लोन बनते हैं बे ऑफ बंगाल में और अरब के सागर में, जिसमें से दो या दो से ज़्यादा या तीन जो है वो वेरी सीवियर कैटेगरी में फॉर्म करके भारत को आर्थिक नुकसान पहुंचा रहे हैं और इवन जान माल का भी नुकसान हो रहा है और हमारी और भी अपॉर्चुनिटीज़ का नुकसान तो हो ही रहा है। वर्ल्ड बैंक ने एक एस्टिमेट ये लगाया है कि 200 मिलियन सिटीज़, ठीक है, 200 मिलियन सिटी रेजिडेंट को 2050 तक इस तूफान से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से खतरे के रीजन में हो सकते हैं। They will be exposed to the kind of destruction that is being placed by this kind of storms. Indian coast line जो आपको पता है कि पचहत्तर सौ किलोमीटर की है, अंडमान निकोबार और भी आइलैंड्स को जोड़ ले तो, जिसमें से छियानवे कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स के दो सौ बासठ मिलियन लोग डायरेक्टली इससे प्रभावित होने के रेंज में आते हैं। तो एक बहुत ही बड़ा खतरा आने वाले समय में ये बनने वाला है, बहुत बड़ी चुनौती बनने वाली है और इससे निपटने के लिए हमें काम अभी से शुरू करना होगा। एक एस्टिमेट ये भी बताता है कि अठारह सौ इक्यानवे से लेकर 2020 तक टोटल 313 साइक्लोन भारत के पूर्वी और पश्चिमी कोस्ट पर आए हैं, जिसमें से 130 जो है वो सीवियर कैटेगरी के थे और वो इतने एक्सपेंसिव हैं कि इंडिया ने लगभग लगभग अपना दो परसेंट जी डी पी और पचास percent of total, sorry पंद्रह परसेंट ऑफ टोटल रेवेन्यू, यानी कि उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर 2020 तक ने लगभग लगभग बीस इक्कीस सालों में हमने क्या किया है कि अपने जीडीपी का दो परसेंट हिस्सा हमारा लॉस हुआ है बिकॉज ऑफ दिस साइक्लोन्स. और पंद्रह परसेंट ऑफ रेवेन्यू, जितना हमारा इनकम आता है उसका कम से कम पंद्रह परसेंट सीधे सीधे इन साइक्लोन्स की वजह से नुकसान हुआ है। भारत में जो साइक्लोन्स है, जो तूफान है, वो तीसरे सबसे ख़तरनाक डिज़ास्टर त्रासदियों में से हैं, जिसमें से अर्थक्वेक और दूसरा जो है वो फ्लड्स है। फ्लड भी काफ़ी ख़तरनाक हो रहा है और बहुत ही फ्रीक्वेंट हो रहा है, खास करके जो भारत के जो उत्तर पश्चिमी उत्तर के राज्य हैं, उत्तर पूर्वी राज्य बिहार हो, हाल में उत्तर प्रदेश के कुछ रीजन जो गंगा पूरा बेल्ट है, उस जगह पर हर साल सालाना रूप से बाढ़ आती है और बहुत ज़्यादा प्रलय मचा रही है। तो इन सब से बचने के लिए हमने एक उड़ीसा मॉडल को अपनाना चाहिए। जिस तरह से उड़ीसा ने अपना डिज़ास्टर मैनेजमेंट कंट्रोल बॉडी बनाई है, जिस तरह से उन्होंने इक्विप चीज़ें की हैं, इवैक्यूएशन शेल्टर बनाना हो, साइक्लोन प्रोन डिस्ट्रिक्ट्स बनाने हो, कोस्टल डिस्ट्रिक्ट्स में ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने हो जो साइक्लोन प्रोन हो, ईजी शेल्टर्स का निर्माण कराना हो जो मूवेबल हो, अर्ली वार्निंग सिस्टम्स, ठीक है, इस तरह का मैकेनिज्म जो कि बहुत जल्दी लोगों को बता सके और ईजी शिफ्टिंग लोग की सके। इस तरह की खेती, इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना खासकर कोस्टल एरिया में जो कि कंक्रीट ना हो, तब जाकर क्या होगा कि अगर नुकसान भी होगा तो वो non concrete infrastructure it can be further regrouped and resurfaced. और इसी का काम कर रही है Odisha state disaster management authority और Odisha state disaster management relief force का गठन भी उड़ीसा सरकार ने किया है, जो कि बहुत ज़्यादा बहुत सी सक्सेसफुली आप देखेंगे कि ये साइक्लोन्स को टैकल कर रही है। तो उड़ीसा मॉडल को भारत में अपनाने की ज़रूरत है। कुछ एसेंशियल स्टेप्स और भी लिए जा सकते हैं, जैसे कि जो साइक्लोन वार्निंग सिस्टम है तो लेकिन ये कोई स्पेसिफिक एरिया और इंटेंसिटी वाइज नहीं है, तो इसको और ज़्यादा स्पेसिफिक बनाना है। आप सैटेलाइट्स का यूज़ कर सकते हैं, अर्ली वार्निंग मेथड्स का यूज़ कर सकते हैं, and you can be very specific about the models to revamp the preparedness, कि जितनी जल्दी हो सके उतनी तैयारी कर। जेनरिक डेटा नहीं बल्कि specific tracking data and emergence की खास तौर पर ज़रूरत है। खास करके उन फिशरमैन्स को, उन कोस्टल रहने वाले लोगों को ये पहले आइडिया दे देने की ज़रूरत है कि इस एरिया पर तूफान आने की संभावना है, तो आप जो फिशिंग एक्टिविटीज़ है, वाटर एक्टिविटीज़ को कहीं ना कहीं हॉल्ट लगाया जा सके। गवर्नमेंट को जो अपना शेल्टर बेल्ट प्लांटेशन है, इस तरह के कोस्टल प्लांटेशंस हो, कोस्टल वेजिटेशंस को मेंटेन रखना है, ताकि जो उसकी वजह से जो फ्लड्स आता है, जो स्टॉर्म्स की वजह से चीज़ें जो है वो डिस्ट्रक्टिवली दे राइज, हवा में चीज़ें उड़ती हैं, उसको कहीं ना कहीं एक लोअर होल्डिंग मिल सके due to this shelter belt plantation, just like the mangrove forest. जिस तरह से मैंग्रोव फॉरेस्ट जो है वो ज़मीन को और पानी से एक a culmination, a stoppage between the land and water and the, the attack the bulk work, वो कहीं ना कहीं एक बल्क वर्क की तरह काम करती हैं। They stop, they get into the soil and they maintain it and allow it to lead and to wash away, and that is why these kind of infrastructure need to be maintained in the coastal area, be it artificial or natural also, जो कि कॉस्ट इफेक्टिव हो। लॉन्ग टर्म मिटिगेशन मेजर्स पर हमें ध्यान रखना चाहिए कि शॉर्ट टर्म मेजर्स नहीं कि रैपिडली तूफान आए तो चीज़ें हमने ऐसे की फिर बाद में हमने छोड़ दिया। एक लॉन्ग टर्म प्लान्ड स्ट्रैटेजी के तहत इस तरह के हाउसेस के डिज़ाइंस बनाए, इस तरह के रोड्स कंस्ट्रक्शन बनाए, इस तरह के व्हीकल्स यूज करें जो कि साइक्लोन रेजिस्टेंट हो। जिस तरह से जापान में अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग्स बन रही हैं, साइक्लोन्स रेजिस्टेंस स्ट्रक्चर बन रहे हैं, India can also make such kind of structures जो कि डिजास्टर रेजिलेंट हो और कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर पावर हो। तो डेवलपमेंट विथ रेजिलिएंट जो सेंडाई प्रोटोकॉल्स है उसका पालन करते हुए we need to further improve our infrastructure and planning, because disasters को तो हम आने से रोक नहीं सकते। We cannot stop storms, cyclones, earthquake, but what we can do is we can prepare well for these kind of disasters so that the casualty is minimum. और कोऑर्डिनेशन की काफ़ी ज़रूरत है, स्पेशली स्टेट एंड सेंटर के बीच में। आफ्टर मैथ जो रिलीफ फंड्स होते हैं उसके लिए ये देखा गया है कि बार बार सेंटर्स जो है वो रिक्वेस्ट, सेंटर से रिक्वेस्ट किया जाता है स्टेट द्वारा, लेकिन सेंटर फंड अलॉट नहीं करती। सो इस तरह का एक ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म बनाने की ज़रूरत है। सिमिलरली ये भी देखा गया है कि सेंटर अलॉट करने के बाद भी स्टेट्स में करप्शन ज़्यादा होने की वजह से लोगों को मिल नहीं पाता है। तो एक यूनिफाइड ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाने की ज़रूरत है, जिस तरह से कोविड या कोविन प्लेटफॉर्म जैसा बनाए कि किस व्यक्ति को रिलीफ मिला नहीं मिला, चीज़ हुई नहीं, तो ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रहेगी, एक सिंगल डेटाबेस होगा, तो it can be further attend and trust of the people can be gained in this, and better preparedness will lead to minimum casualty. Next important article relating to the GS paper 2 topic of India and its neighborhood is simply invested upon the India's relationship with Afghanistan. हाल ही में आपको पता है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने एक डिसीजन लिया है कि जो पार्लियामेंट्री ग्रुप को एस जयशंकर जी अफगानिस्तान की ताज़ा स्थिति के बारे में बताएंगे, इंडिया का क्या आने वाला स्टैंड है उसके बारे में बताने वाले हैं। तो एक बहुत ही welcome step है और इससे ये क्वेश्चन ग्रो होता है कि गवर्नमेंट जो है वो अफगानिस्तान को लेकर क्या प्लानिंग करेगी, क्योंकि अभी तक जो हमने देखा वो देखा कि भाई तालिबान ने काबुल पर कब्जा कर चुके हैं और आप चाहें ना चाहें तालिबान का कब्जा अफगानिस्तान पर है and he is the power now. Bharat को तालिबान से समस्या क्या है, हम तालिबान को सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? Because of their religious fundamental nature. ये हुई एक बात आइडियोलॉजिकली। प्रैक्टिकली क्या हुआ कि if we support Taliban, now Taliban is a terror group, now the moment you support Taliban, how you can oppose the terror groups opposing in Jammu and Kashmir. अगर हम तालिबान को सपोर्ट करेंगे तो फिर जम्मू कश्मीर में या अदर रीजन्स में जो टेरर ग्रुप्स होते हैं फिर they will be having a double standard कहा जाएगा, जैसे कि इंटरनेशनल वर्ड करता है कि good Taliban and bad Taliban, but at the end of the day both are Taliban, both are terrorist organisation only. So उस तरह के डिलेमा में ना फंसने के लिए हमने किसी भी तरह के आतंकी संगठन को सपोर्ट करने से मना किया है। We want a democratic process, ये हमारा स्टैंड पहले से रहा था, लेकिन the reality is कि तालिबान हैज़ एक्वायर्ड पावर।
Now what should be our way to deal with? जिस तरह से अमेरिका और यूके शिफ्ट हो गए काबुल में, उन्होंने काबुल एयरपोर्ट पर अपनी एम्बेसी बना ली, या फिर उस तरह से जैसे रशिया, चाइना, ईरान ने अपनी एम्बेसी नहीं हटाई, तो भारत इन दोनों ही परिस्थितियों में नहीं था, इसलिए India has to move away. हमने अपनी सारी एम्बेसी, एम्बेसी के स्टाफ, काउंसलेट के स्टाफ को भारत बुला लिया। तो ना तो हम इन ग्रुप में रहे, ना तो हम इस ग्रुप में रहे, क्योंकि हमारे इंटरेस्ट बहुत अलग है, हमारे सिक्योरिटीज़ बहुत अलग है, हमारे चैलेंजेस बहुत अलग है। इंटरेस्ट 20 साल पहले वो इंटरेस्ट हमारे इंडिया के उतने कुछ खास नहीं थे अफगानिस्तान में, लेकिन उसके बाद हमने हैवी डेवलपमेंट किया, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो, सलमा डैम का डेवलपमेंट हो, और 2-3 डैम बनाए हमने, पावर प्रोजेक्ट बनाए हैं। अफगानिस्तान का पार्लियामेंट, लोकल में human development, value chain development, policing, nursing, staffing, education development, universities, teacher training, बहुत सारे काम किए हैं। तो human to human contact India का अफगानिस्तान में बहुत अच्छा है, but the power is in hands of Taliban. Now our strategy should be such a way that we should be able to secure our investments. और तालिबान ने ये आशंका, ये बात भी बार बार अलग अलग मंच से दोहराई है कि भारत के प्रोजेक्ट्स को हम नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन वो कथनी और करनी में कितना फ़र्क होने वाला है वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इंडिया में ये जो ऑथर ये कमेंट कर रहे हैं कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी इस तरह की भी नहीं थी, ना तो यूके और यूएसए जैसे कि कम्प्लीटली अगेंस्ट हो और अपना एम्बेसी हमने काबुल में शिफ्ट कर लिया फिर भी वो प्रेजेंट तो हैं, या फिर चाइना और ईरान और रशिया जैसे कि उन्होंने अपनी एम्बेसी शिफ्ट नहीं की, उन्होंने तालिबान के साथ अपने रिश्ते कायम रखे हैं। क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान, और तालिबान को कहीं ना कहीं पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है, और पाकिस्तान के इस सपोर्ट के बदले हो सकता है कि Taliban will again made a terror ground. जिस तरह से कांधार में हमारा आई सी जी 814 हैक हुआ था, इस तरह से कहीं इंडिया विरोधी गतिविधियां वो लोग फिर से स्टार्ट ना कर दें। हालांकि तालिबान ने ये अश्योर किया है कि will not allow our land to be used again others, but directly नहीं तो कोवर्टली। तो इस तरह से भारत की इसमें समस्या है, लेकिन क्योंकि at the end of the day Taliban is in power, so we need to forge such policy जहाँ पर हम अपने फ़ायदे के लिए, एटलीस्ट अपने नेशनल इंटरेस्ट को मेंटेन करने के लिए अगर तालिबान से बात करनी भी पड़े तो करनी चाहिए, क्योंकि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स अलग बात है, आइडियलिज्म एक अलग चीज़ है, but we live in a real world, और तालिबान और Afghanistan is our immediate neighbour. तो हमें अपने इंटरेस्ट को देखते हुए तालिबान से डील करना चाहिए, even not directly but indirectly as well. इस तरह से एम्बेसी ले जाना, सारे रिलेशन कट ऑफ कर देना, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। और इस तरह से आगे चलते हुए हमको एक इमरजेंसी, जिस तरह से हमने एक ई वीज़ा पॉलिसी बनाई है इमरजेंसी लोगों के लिए जो तालिबान छोड़कर, जो अफगानिस्तान छोड़कर भारत आना चाह रहे हैं, तो उनको जो है वो इमरजेंसी वीज़ा दे रहे हैं, उनको एयरलिफ्ट करा रहे हैं। इससे ह्यूमन टू ह्यूमन जो कॉन्टैक्ट हमारा पहले था तालिबान और सॉरी अफगानिस्तान के लोगों के साथ, वो कहीं ना कहीं ख़राब नहीं होगा। और अगर एक बार वहाँ के लोगों के साथ हमारा ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट अच्छा है तो आज नहीं तो कल इंडिया की जो वैल्यू है वहाँ पर मेंटेन रहेगी। और कभी जब ये सरकार डेमोक्रेटिक हो जाएगी तो we will have a good presence because we will having a goodwill in that particular region.
Next important articles related to paper two of the topic, that is the health care sector, social sector. आपको पता है कि भारत एक वेलफेयर स्टेट है और उसी वेलफेयर स्टेट को महिलाओं की समस्या को देखते हुए, खासकर कि जो कुकिंग गैस, जो चूल्हे में लकड़ियों से जो खाना बनाती थी उससे पोल्यूटेंट गैस होते थे, उनको लंग्स की प्रॉब्लम हो जाती थी। इसको देखते हुए प्रधानमंत्री जी ने एक उज्ज्वला योजना की शुरुआत की थी, जहां पर मुफ्त सिलेंडर मिलते थे गरीब परिवार को। लेकिन इसकी समस्या ये देखी गई कि नीति आयोग ने ये इसका रोड मैप बनाया था और इसको इम्प्लीमेंट किया गया था प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा 2016 में, और लगभग लगभग जो है वो 21,000 करोड़ के आसपास का बजट इसका बना था। लेकिन ये देखा गया कि चौरानवे परसेंट ऑफ हाउस होल्ड के पास एलपीजी कनेक्शन 2019 में पहुंच गए, जो कि एक 56% यानी कि पहले 56% से बढ़कर हमने एलपीजी कनेक्शन का जो रेट है वो 94% कर दिया। लेकिन इसमें समस्या ये आई कि एक बार तो एलपीजी गैस सरकार ने दे दी, लेकिन दूसरी बार उसे रिफिल कराने की जो इकोनॉमिक कैपेसिटी थी वो उन लोगों में नहीं थी, और कहीं ना कहीं एलपीजी तो पहुंच गया लेकिन उसके रीफिलिंग में समस्या आई। तो इवेल्यूशन ये माना गया कि एलपीजी कनेक्शंस तो मिले लेकिन उनकी रिफिलिंग नहीं होने की वजह से लोग क्या करने लगे कि एलपीजी को रखकर फिर वापस पुराने ट्रेडिशनल मेथड पर चले गए, बिकॉज इट वाज चीप। और एक सर्वे में ये पाया गया कि जो परिवार है, खास करके ग्रामीण परिवार और जो गरीब परिवार है, वो लोग एलपीजी को केवल चाय, स्नैक्स या इस तरह की चीज़ें जो light weight and fast food बनाने के लिए यूज़ कर रहे थे। जो रेगुलर फूड कंजम्पशन मैकेनिज्म में, रेगुलर डोमेस्टिक फ्यूल के रूप में वो अभी भी जो है कन्वेंशनल फ्यूल्स ही यूज़ कर रहे हैं, बिकॉज वो उनको ईजिली मिल रहा है और एलपीजी कंपैरेटिवली महंगा पड़ रहा है। तो ये जो जिस स्कीम से उज्ज्वला लाया गया था, दो उसकी बेसिक नीड थी कि एक तो पहले महिलाओं को स्वास्थ्य, बेहतर स्वास्थ्य मिले, ठीक है, उनका जीवन सरल हो। तीसरा कि कन्वेंशनल फ्यूल जलने की वजह से जो पॉल्यूशन होता है उस पर कहीं ना कहीं रोक लगे अगर एलपीजी ले तो, और एलपीजी प्रमोशन अगर बढ़ेगा तो इससे होगा ये कि देश में जो हमारा जो ग्लोबल टारगेट है conversion of the fossil fuels, वो कहीं ना कहीं रुकेगा, पॉल्यूशन में गिरावट आएगी, हम जो इंटरनेशनल आईएनडीसी हमने टारगेट किया है पेरिस क्लाइमेट चेंज में उसको अचीव कर सकेंगे। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। हो ये रहा है कि एलपीजी लोग रखने के बाद भी खाना उसी से बना रहे हैं। और ये कहीं ना कहीं यही देखा गया है कि मोस्टली जहाँ पर शहरों में एलपीजी बढ़ाना कहीं ना कहीं एक मैंडेटरी चीज़ है, एक ज़रूरतमंद की चीज़ है, एलपीजी एक बेसिक ज़रूरत है, वहीं गाँवों में ये एक तरह की लग्जरी बन गई, यानी कि जिसके पास एलपीजी है वो रखा हुआ है, केवल ख़ास अवसरों पर एलपीजी का यूज़ किया जाता है, चाय समोसे इस तरह की फास्ट फूड बनाने के लिए। रोज़मर्रा के जीवन में एलपीजी का यूज़ नहीं हो रहा है because it is being costly. और इसको देखे बिना, जो ऑथर कह रही हैं कि इसको असेसमेंट किए बिना हमने फिर से एक उज्ज्वला 2 लॉन्च कर दी है जिसमें और ज़्यादा लोगों को एलपीजी दे रहे हैं, लेकिन हम ये नहीं सुनिश्चित कर पा रहे हैं कि जब एक बार उनको सिलेंडर मिले तो उसकी रीफिलिंग कैसे हो, और बार बार अगर सरकार उसकी रीफिलिंग कराएगी तो it will be a heavy loss to the exchequer. What we need to do is कि हमें किसी अल्टरनेट फ्यूल की तरफ जाने की आवश्यकता है। We need to go some alternate fuel.
तो ऑफिशियल डेटा ने ये बताया कि 48% जो ग्रामीण घर है उसके पास एलपीजी पहुंच तो गया है, लेकिन उसको वो डायरेक्टली पार्शियली यानी कभी-कभी ही यूज़ कर रहे हैं। इसमें एक समस्या ये भी आती है कि दूर दराज के इलाकों में, रिमोट एरियाज़ में एलपीजी रीफिलिंग का कोई एडमिनिस्ट्रेशन भी प्रॉपर नहीं है, तो फिर इसमें ब्लैक कैश होता है। लोग उज्ज्वला योजना के नाम पर एलपीजी ले लेते हैं, फिर ब्लैक में उसको फिर मिडिल क्लास परिवार को बेच देते हैं, तो कहीं ना कहीं इसका मिस यूज़ हो रहा है, ऐसा देखने को मिला है। तो इन फाइंडिंग्स के बावजूद भी प्रधानमंत्री मोदी ने उज्ज्वला टू लॉन्च कर दी। तो इस पर ऑथर कह रही हैं कि जो one fit for all approach है, इससे हमें आगे बढ़कर हर जगह के लिए, हर स्पेसिफिक जगह के लिए एक अलग से पॉलिसी बनाने की ज़रूरत है कि किस जगह पर क्या चीज़ ईजिली अवेलेबल है, क्या चीज़ सस्ते में अवेलेबल है और ऐसी कौन सी चीज़ हम यूज़ कर सकते हैं जो कि पॉल्यूशन, जिससे प्रदूषण भी कम हो और महिलाओं की जीवन में जो है वो सरलता भी आ सके, they can have a better standard of living. केवल एक तरह का प्लान बनाकर हर जगह भेज देना it is not good. So one fit for all approach अपनाने के बजाय we need to be more diversified. तो जो नया उज्ज्वला 2.2 प्रोग्राम आया है उसमें यह है कि एक करोड़ यानी कि पहले जितने लोगों को मिल रहे थे उससे एक करोड़ और ज़्यादा लाभार्थियों को मिलेगा। कहीं ना कहीं ये उत्तर प्रदेश चुनाव से जोड़कर भी देखा जा रहा है, ठीक है। इसमें ये भी बताया गया है कि डिपॉजिट फ्री यानी कि बिना डिपॉजिट के आपको एलपीजी कनेक्शन मिलेगा। खास करके वो माइग्रेंट लेबर्स को किसी तरह का राशन कार्ड या कोई और प्रूफ बताने की ज़रूरत नहीं है। आप आइए, केवल एक नाम दीजिए और एलपीजी सिलेंडर लेके जाइए और उसके बाद उसकी रिफिल कैसी होगी इसकी चिंता कहीं ना कहीं नहीं की जा रही। तो इसे एक इलेक्शन गिमिक की तरह देखा जा रहा है कि आओ चुनाव में जिस तरह से पहले लोग ऑफिशियली पैसे बांटते थे, अब हो रहा है कि सरकारी तौर पर एलपीजी बांटिए तो ना वो ब्लैक मनी में भी कंसिडर नहीं होगा, लेकिन दूसरी बार उसका रिफिल कैसे होगा इसकी चिंता नहीं की जा रही है। The amount of LPG allocated इसके लिए चौदह हज़ार करोड़ रुपए अलग से दिए जा रहे हैं। तो एलपीजी अच्छा है, लेकिन उन जगहों के लिए जहाँ पर मिडिल क्लास में जिसके पास रेगुलर सोर्स ऑफ अर्निंग है जो इसको रिफिल करा सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ एक तो वैसे भी एलपीजी रिफिलिंग के लिए कोई प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, दूसरा लोगों के पास रिश्योर्ड इनकम नहीं है। यानी कि ये देखा गया है कि जब सीजनों की कटाई बुआई का सीजन, जब किसानों के पास पैसे होते हैं तब तो एलपीजी यूज़ कर रहे होते हैं, नहीं होते तो फिर से उसी मेथड पर चले जाते हैं। तो कहीं ना कहीं हमें ये देखने की ज़रूरत है कि एलपीजी तो दो प्रोवाइड कराएं, लेकिन एट द सेम टाइम उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग भी होनी ज़रूरी है। तो कुछ अफोर्डेबल चीज़ें जैसे कि सोलर एनर्जी के सोलर कुकर्स, स्मोकलेस चूल्हे, बायोगैस प्लांट, एलपीजी की जगह आप बायोगैस प्लांट्स दे सकते हैं, और इलेक्ट्रिक कुकर इन जगहों पर जहाँ कर इलेक्ट्रिसिटी की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है उसको ये देखा गया है कि electric energy efficient electricity cooker भी दिए जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं हमको ऑल्टरनेटिव पे यूज़ करना है। बेसिक जो हमारा एम है कि पॉल्यूशन कम हो और महिलाओं की जीवन में जो है वो सरलता सुगमता है, जो उस धुएं की गुब्बार में वो जीते हैं उससे कहीं ना कहीं उसकी जीवन में एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अच्छा बने। उसके लिए ज़रूरी नहीं कि केवल एलपीजी ही हो, बट हर वो सोर्स जो लोकली अवेलेबल हो, जो चीप हो और हमारे उद्देश्य को सिद्ध करता हो, उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। Good research and development needs to done in this kind of process. आप देख लेते हैं आज का important current affair based question.
कि इनमें से कौन सा कथन सत्य है। Which of the following statements are correct. Kikrav class of Indian Navy is a class of stealth destroyers. Second, it is being be developed by India and Russia jointly. And third, it can be accommodated और it can upgrade Nag missiles. आपको पता है नाग मिसाइल के बारे में, तो उसमें नाग मिसाइल रह सकते हैं। इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो आपको बताना है। One and three, two only, two and three और नन ऑफ this. आप कमेंट बॉक्स में आप आंसर लिखकर बताएंगे। और एक मेंस का क्वेश्चन देख लेते हैं कि natural disasters can never be stopped but can definitely be managed well. जो प्राकृतिक आपदाएं हैं उन्हें रोका तो नहीं जा सकता, लेकिन उनके लिए जो है वो अच्छे से मैनेज करके उसको कहीं ना कहीं उसकी कैजुअलिटी कम की जा सकती है। इस पर आपके विचार आपको व्यक्त करने हैं डेढ़ सौ वर्ड्स में। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए, अपने सजेशंस लिखते रहिए, इसमें क्या इंप्रूवमेंट हो सकती है वो बताइए। जय हिंद।